आज इस वीडियो में आपसे बात करूंगा डायंथस के बारे में। डायंथस एक सीजनल प्लांट है जो सर्दियों के मौसम में आता है और सर्दियों के मौसम में ही अच्छी फ्लावरिंग करता है। उसके बाद टेम्परेचर बढ़ने की वजह से इसकी जो ओवरऑल लुक है या ओवरऑल जो हेल्थ है वो थोड़ी सी ख़राब होनी शुरू हो जाती है और ये पूरी गर्मी आते आते पौधा मर जाता है। तो एक ये सीजनल प्लांट है, परमानेंट फ्लावर नहीं है, 12 महीने नहीं चलता। सर्दियों में 3-4 महीने जितने सर्दियाँ रहती हैं उतने में ही ग्रो करता है और अच्छी सी फ्लावरिंग करता है। ये दो मेरे पास डायंथस की वेराइटीज़ हैं, एक ये लाइट पिंक कलर का और एक ये डार्क पिंक कलर का। देखिए कितने सुंदर फूल इस पे आए हुए हैं। तो इसी पौधे के बारे में कुछ ऐसी टिप्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा जो अगर आप अपने डायंथस के पौधे में फॉलो करेंगे तो जितना भी इसका सीजन होता है विंटर्स का, उसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग करेगा और ग्रोथ भी बहुत ज़बरदस्त होगी। तो प्लीज़ पूरी वीडियो देखिए। मेरा नाम अक्षय है और मैं आप सब लोगों का the right gardening YouTube channel में स्वागत करता हूँ। दोस्तों, dianthus ka paudha जैसे कि मैंने बोला एक सीजनल प्लांट है, तो जाहिर सी बात है ये बड़े सस्ते प्लांट मिल जाते हैं, बहुत ज़्यादा महंगे पौधे नहीं होते। मतलब ये दोनों प्लांट मैं 40 रुपये के लेके आया हूँ, एक प्लांट 20 रुपये का मिला है मुझे और ये लगभग मार्च तक अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। उसके बाद जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है, जैसा कि मैंने बताया, तो ये ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, इनकी जो है मर जाते हैं बेसिकली। तो अब मैं बताता हूँ ये मैं कितने का लेके आया। मैंने आपको बताया जैसे 20 रुपये का लेके आया और लाके नर्सरी से ही लेके आया हूँ मैं। वैसे काफ़ी लोग इनकी पौध भी उगाते हैं और पौध वैसे नर्सरी से आसानी से मिल भी जाती है और सीड से भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। सीड्स भी काफ़ी अवेलेबल, आसानी से अवेलेबल डायंथस के मिल जाते हैं। इसकी सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ मिट्टी के बारे में। देखिए, क्योंकि ये एक सीजनल प्लांट है तो इसकी जो ओवरऑल मिट्टी है वो ऐसी होनी चाहिए, पोरस होनी चाहिए, वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए, पानी उसमें खड़ा ना रहे, ऐसी मिट्टी हमने बनानी है। तो उसका जो पॉटिंग मिक्सचर है वो कैसा होना चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। 30% इसमें आपने गार्डन सॉइल लेनी है, 30% कोई भी ऑर्गेनिक मैन्योर लेना है, 30% कोकोपीट या सैंड आप मिक्स कर सकते हैं और बाकी जो 10% बच रहा है वो आप बोनमील और नीम खली मिक्स करके पूरा ये पॉटिंग मिक्स तैयार अपना कर सकते हैं जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं विंटर्स के। तो डायंथस उनमें से एक है। डायंथस के लिए ये पॉटिंग मिक्स बहुत अच्छी तरीके से काम करेगा और आप देख सकते हैं कि ये जो मैंने पॉटिंग मिक्स बनाया है इसमें ये थोड़ा सा ऊपर गोबर खाद भी आपको नजर आएगी और बड़ा ही पोरस पॉटिंग मिक्स है, बड़ी ही वेल ड्रेन मिट्टी है। इसमें पानी जो है जब मैं देता हूँ तो खड़ा नहीं रहता, सारा का सारा वो हो जाता है, ड्रेन हो जाता है, एक्सेस वाटर ड्रेन हो जाता है और जितनी ही मॉइस्चर की इस प्लांट को ज़रूरत होती है उतना ही पौधे में रहता है। अब लोकेशन की बात करता हूँ कि आपने पौधा तो लगा लिया है अपने गमले में। ये मैंने 8 इंच के सीमेंट के गमलों में लगाया हुआ है पौधा और 8 इंच के गमले ही इसके लिए मैं रेकमेंड करूंगा क्योंकि डायंथस के जो पौधे होते हैं वो थोड़े से हाइट में और चौड़ाई में भी छोटे पौधे होते हैं, तो आप छोटे गमले में लगाएं, काफ़ी सुंदर लगेगा ये पौधा। अगर आप बड़ी किश्ती वाले गमलों में लगाना चाहते हैं तो मल्टीपल डायंथस के पौधे आप उनमें भी लगा सकते हैं, उनमें भी डायंथस के पौधे अच्छे चलते हैं। अब बात करता हूँ लोकेशन कैसी होनी चाहिए, इनको कितने घंटे की धूप की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये एक विंटर का पौधा है और काफ़ी लोगों के घर में जो धूप है वो कम आती है, तो आपने मेक श्योर करना है कि इसको कम से कम ऐसी लोकेशन पे रखें जहाँ पे 3 से 4 घंटे की डायरेक्ट सनलाइट इसको मिल जाए, क्योंकि अगर धूप इसको नहीं मिलेगी ये फ्लावरिंग नहीं कर पाएगा। ये सीजनल प्लांट्स के साथ एक यही चीज़ होती है कि अगर उनको सनलाइट ना मिले तो वो फ्लावरिंग थोड़ी सी अपनी हल्की कर देते हैं। तो अब जैसे मैंने इन दोनों पौधों को ऐसी लोकेशन पे रखा हुआ है जहाँ पे 3 से 4 घंटे की धूप इनको मिल जाती है, तो फ्लावरिंग अभी अच्छी हो रही है। अगर आपके पास ऐसी लोकेशन नहीं है कि 3 से 4 घंटे की धूप इनको ना मिल पाए, तो कोशिश करिए कम से कम 1 घंटे की धूप इनको मिल जाए तो भी आपको थोड़ी सी फ्लावरिंग देखने को इन प्लांट्स में मिल जाएगी। वैसे अगर कोशिश करिए कि अगर ज़्यादा धूप वाली जगह पे इनको ग्रो कर सके तो वहाँ पे आप इनको लगाइए। वाटरिंग की बात कर लेता हूँ। देखिए इसमें आपने मॉइस्चर मेंटेन करना है, लेकिन मिट्टी किसी भी तरीके से सौगी नहीं बनानी है, दलदली मिट्टी नहीं बनानी है। कीचड़ जैसी मिट्टी लोग कर देते हैं डेली वाटरिंग करके। सर्दियों में आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि धूप उतनी करकरारी नहीं होती, उतनी चिलचिलाती धूप नहीं होती, तो मॉइस्चर जो है प्लांट्स का उतनी जल्दी सूखता नहीं है, बना रहता है। तो डेली वाटरिंग करने की तभी ज़रूरत है जब प्लांट को आपको लगे कि रिक्वायरमेंट है पानी की। तो डेली पानी की वैसे देने की ज़रूरत नहीं होती विंटर्स वाले प्लांट्स को, वो इतना मॉइस्चर मेंटेन उनके पौधे में होता है कि वो थोड़ा सा एक जो गैप आता है वाटरिंग का वो चला लेते हैं। तो डेली वाटरिंग से आप बचें। बेसिकली आपको एक अपना खुद वाटरिंग शेड्यूल बनाना पड़ेगा प्लांट के बारे में, जिससे आपको समझ आएगा कि पौधे को वाटरिंग की ज़रूरत कब कब है। तो मैं इन प्लांट्स में 2 दिन में एक बार ही पानी देता हूँ, लेकिन जब भी मैं पानी देता हूँ तो अच्छे से देता हूँ। ये जो पूरी जगह आप देख रहे हैं ये मैं पानी से भर देता हूँ और धीरे धीरे जो मॉइस्चर है नीचे तक एब्जॉर्ब हो जाता है। इसको डीप वाटरिंग कहते हैं। इससे अंडर और ओवर वाटरिंग दोनों ही इशू सॉल्व हो जाते हैं। तो जब भी आप डायंथस के पौधे में पानी दें, डीप वाटरिंग ही करें, ओवर वाटरिंग नहीं करें। आपने बस चेक करके देखना है कि अगर मॉइस्चर है मिट्टी में तो आपने पानी नहीं देना, अगर मिट्टी सूख रही है ऊपर से तो आप पानी दे सकते हैं। आपको खुद ही एक्सपेरिमेंट करना है अपने पौधे के बारे में पानी देते समय। अब बात कर लेता हूँ फर्टिलाइजर्स के बारे में। इसमें कोई भी वेल बैलेंस फर्टिलाइजर आप दे सकते हैं, क्योंकि ये सीजनल प्लांट्स हैं, इनमें बहुत ज़्यादा लंबा टाइम नहीं होता ग्रोथ का, तो आपने क्विक रिलीज फर्टिलाइजर्स यूज़ करने चाहिए। और क्विक रिलीज फर्टिलाइजर्स में आपको ऑप्शंस बता देता हूँ। एक है NPK 19-19-19 या 20-20-20 रेशो वाला NPK आप डायंथस में यूज़ कर सकते हैं हर 15 से 20 दिन में। और इसके साथ आप DAP के ग्रैनुल्स भी यूज़ कर सकते हैं। 4 से 5 ग्रैनुल्स से ऊपर आपने नहीं यूज़ करने, क्योंकि DAP ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइजर है और हो सकता है कि आपके पौधे को जला भी दे। तो जलाने से मेरा मतलब है कि इतना स्ट्रेस आ जाएगा पौधे में कि जो पत्तियां हैं वो पीली पड़नी शुरू हो जाएंगी। तो NPK और DAP आप हर 15 से 20 दिन में अपने पौधे में यूज़ कर सकते हैं जब तक इसका ग्रोइंग सीजन है, और फ्लावरिंग बहुत ज़बरदस्त इसमें आपको देखने को मिलेगी। अगर आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर की बात कर रहे हैं तो भी एक फास्ट रिलीज फर्टिलाइजर है जिसे हम कहते हैं लिक्विड सीवीड एक्सट्रैक्ट। इसमें 61 ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो पौधों को ग्रोथ करने के लिए ज़रूरत होती है। ये भी आप 15-20 दिन में यूज़ कर सकते हैं। बॉटल आसानी से इसकी मिल जाती है, नर्सरी से भी मिल जाती है, ऑनलाइन भी मिल सकती है, और उस पर इंस्ट्रक्शंस टू यूज़ होते हैं।
आप वो इंस्ट्रक्शंस पढ़ के आसानी से इस फर्टिलाइज़र को यूज़ कर सकते हैं अपने सर्दियों के पौधों पे। अब बात कर लेता हूँ किस तरीके की गर्मियाँ, किस तरीके की बीमारियाँ इस पौधे पे लगती हैं। देखिए, क्योंकि ये एक विंटर्स का प्लांट है, इसमें कभी कभी पानी ठहर जाता है तो फंगल इन्फेक्शंस काफ़ी जल्दी प्रमोट हो जाते हैं। फंगल इन्फेक्शंस की जगह स्पाइडरमाइट्स का भी काफ़ी अटैक होता है और इसमें वाइट फ्लाइज का भी काफ़ी फ्रीक्वेंट अटैक्स होते रहते हैं। तो इन सब कीड़ों से बचने के लिए आप नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट का रेगुलर स्प्रे करिए। हर 15 से 20 दिन में आप इस पर स्प्रे कर सकते हैं और इसमें कोई भी इस तरीके के इशू नहीं होंगे। और अगर इशू आ रहे हैं तो आप फिर मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको उनका सोल्यूशन दूंगा। अगर वो सोल्यूशन भी नहीं होते तो फिर हम देखेंगे कि किस तरीके की चीज़ों से आपके जो प्लांट की इशूज़ हैं वो दूर किए जा सकते हैं। फिलहाल ये जो बेसिक टिप्स हैं डायंथस के बारे में, ये आप फॉलो करिए और मुझे बताइए कि आपके कैसे रिजल्ट्स रहे। अगर फिर भी कोई इशू आपको प्लांट के बारे में है, कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए, मैं आपको उसका जवाब दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE का बटन दबाना ना भूलें, ताकि ऐसे ही विंटर्स के पौधे मैं आपके साथ शेयर करता रहूँ ला के। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए friends. Thank you, good bye.